नोब से प्रो यानी जीरो से हीरो बनने वाले सीरीज का एक ये अनदर वीडियो है, जिसमें मैं आपको यहाँ पे ये सिखाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ कि आप अपने फ़ोन को कैसे इजीली ROOT कर सकते हो, SafetyNet को कैसे पास कर सकते हो, साथ साथ बैंकिंग का ऐप को कैसे यूज कर सकते हो। साथ साथ यहाँ पे आप दो तरीके से अपने फ़ोन को ROOT कर पाओगे, एक विद recovery और एक विदाउट recovery. और प्लस में आपका मी why version या Android वर्जन या कोई सा भी हो, फ़र्क नहीं पड़ता। मेथड प्रोसेस में आपको सेम बताऊंगा, बस अच्छे से आपको देखना समझना है ताकि आपको जब भी आप ये मेथड फॉलो करो कोई भी दिक्कत या कन्फ्यूजन ना रहे। मे बी वीडियो लॉन्ग होगा लेकिन सब कुछ यहाँ पे डाउट क्लियर जरूर होगा। और मेरा एक प्लेलिस्ट है नोब से प्रो वाला, वो आप देख लेना हर एक वीडियो को, ताकि आपको Xiaomi, Redmi, Poco के डिवाइस के अंदर कोई भी दिक्कतें ना आए कभी भी, क्योंकि ये सब कुछ सिर्फ आपके लिए बताया है, बनाया है, ताकि आप एक नोब हो, न्यू हो तो भाई प्रो बन जाओ और जीरो से हीरो बन सको। चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। अच्छा लगता है लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिएगा, और मेरा एक और चैनल है सेकंड कस्टम रोम का ही, उसे भी आप सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको कस्टम रोम के वीडियो मिलते रहें। सबसे पहले हम बात करेंगे दो नए तरीकों के ऊपर कि कैसे हम अपने फ़ोन को ROOT कर सकते हैं विदाउट recovery और विद recovery. विदाउट recovery वाला लॉन्ग प्रोसेस होगा लेकिन हाँ आसान रहेगा, बट हाँ उसमें आपका डेटा ज़्यादा खर्च होगा, और विद recovery थोड़ा सिंपल होता है, ईजी होता है। दोनों आप देख लेना, उसका SafetyNet पास वाला देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को जिसे ROOT करना है, जिसका Android वर्जन कोई सा भी हो, थर्टीन हो या ट्वेल्व हो, ट्वेल्व पॉइंट वन हो, उसके लिए Magisk डाउनलोड करना है। और Magisk यूनिवर्सल होता है, हर एक डिवाइस के लिए सेम होता है। बस आपको गूगल पे जाना है, Magisk टाइप करना है। पहला यहाँ पे गिटहब का साइट देखने को मिलेगा, उसे आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जो नेक्स्ट पेज खुलेगा वहाँ पे आपको Magisk की फाइलें देखने को मिलेगी और वर्जन जो कि हमारा 25.2 है। तो इस तरीके से इस APK को क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है। और ये APK फॉर्मेट में होता है, जिप फॉर्मेट में नहीं होता, ये चीज़ ध्यान रखना। और सबसे लेटेस्ट ही यूज करना है, ओल्ड Magisk का यूज नहीं करना, अदरवाइज आपके फ़ोन में दिक्कतें आ सकती है। तो ये डाउनलोड हो गया जो कि ten point seven six M B का है। डाउनलोड हो जाने के बाद अब आपको क्या करना है, अगर हम यहाँ पे फॉलो करते हैं विदाउट recovery वाला मेथड, तो सबसे पहले आपको उस Magisk के APK को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है। तो ये रहा डाउनलोड का फोल्डर, इस पर क्लिक करेंगे। फर्स्ट टाइम कुछ परमिशंस वगैरह लेता है, अलाउ लेता है इंस्टॉलेशन के लिए, वो हम दे देंगे। दे देने के बाद इसे हम इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसे परमिशन वगैरह लेता है तो वो देख लेना। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको ध्यान में देनी है, अच्छे से देखना और समझना है। जैसे कि आप यहाँ पे देखो रैम डिस्क यहाँ पे यस लिखा हुआ मिल रहा है, ठीक है। अगर आपका रैम डिस्क यस लिखा हुआ आता है आपके फ़ोन के अंदर तो आपको बूट फाइल की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन अगर यहाँ पे नो रहता है तो आपको recovery फाइल की ज़रूरत पड़ेगी। और मैक्सिमम जितने भी लेटेस्ट डिवाइसेज आ रहे हैं ना, जो कि टू 22 के एंड और अब 3 में आ रहे हैं, सभी में हमें मैक्सिमम रैम डिस्क यस देखने को मिलता है और वहाँ पे बूट फाइल की ही जरूरत पड़ती है। और पुराने वाले डिवाइसेज हो गए जैसे कि रेडमी का Note six Pro, Note five Pro, Note four, Redmi four, four A वगैरह, तो उसमें आपको रैम डिस्क में भी नो देखने को मिले तो वहाँ पे recovery की फाइल लगेगी, ये ध्यान रखना। अब आपको जरूरत पड़ेगी बूट या recovery की फाइल, उसे हम कहाँ से निकालेंगे, चलिए उसके ऊपर नज़र डालते हैं क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे आपका डेटा खर्च होगा। उसके लिए आपको पीसी या फ़ोन की जरूरत पड़ेगी, कहीं पे भी ये प्रोसेस फॉलो कर लेना। तो मैं आपको लेके आ गया हूँ अपने कहाँ पे पीसी स्क्रीन पे। आप सेम चीज़ अपने फ़ोन पे कर सकते हो। आपके पास अगर Xiaomi का फ़ोन है तो काफ़ी अच्छा है, Xiaomi के फ़ोन को ROOT करना अच्छा होता है, चाहे Redmi हो, MI हो या Poco हो। लेकिन उसके अलावा किसी और कंपनी का हो ना तो उसमें रोम की फाइलें सर्च करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो आपके पास जो भी डिवाइस है वो पहले टाइप कर लेना है। तो मेरे पास जो डिवाइस है मैं वो टाइप करूँगा, यहाँ पे आपके पास जो है वो टाइप करना। उसके बाद आपको लिख देना है MIUI fast boot ROM अगर आपका Xiaomi का फ़ोन है तो। आपका अगर नथिंग है या कोई अदर है तो उसका फास्ट बूट आपको गूगल पे सर्च करके फाइंड करना पड़ेगा, क्योंकि इसके बारे में मुझे आइडिया नहीं है बाकी के रोम कहाँ मिलते हैं। तो इस तरीके से सर्च करना है। सर्च करने के बाद एक साइट आपको दिखाई देगा Xiaomi यूजर्स के लिए, जो कि Xiaomi framework के नाम से रहता है। ये जो साइट है हमेशा बुक मार्क करके रखना बहुत काम आता है, इसे आप ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आपको अलग-अलग कंट्री के यहाँ पे सॉफ्टवेयर नजर आएंगे आपके डिवाइस के ही। जी हाँ, एक डिवाइस के अलग कंट्री के सॉफ्टवेयर है, लेकिन आपको देखना ये है कि आपके डिवाइस के अंदर कौन सा रोम डाला हुआ है, किस कंट्री का डाला हुआ है, कोई कस्टम रोम है या पोर्ट रोम है। अगर कस्टम या पोर्ट है तो उसके फाइल को आप अनजिप करो, वहाँ से बूट इमेज निकल जाता है। अगर आप स्टॉक पे हो तो यहाँ से आपको निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको पहले अपने डिवाइस का देखना है कौन सा कंट्री का है, जैसे कि इंडिया का है तो इंडिया का हम फाइंड आउट करेंगे। तो किधर गया है हमारा इंडिया का नाम, इसमें किधर है, ठीक है, ये रहा, यहाँ पे इंडिया आपको देखने को मिल रहा है और ये रहा। अब आपको देखना है कि आपके फ़ोन के अंदर MIUI वर्जन कौन सा है, ठीक है। तो जैसे कि अगर मैं अपने फ़ोन का MIUI वर्जन दिखाऊं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है MIUI वर्जन जो कि 13.0.4 है, जबकि अपडेट आया हुआ है 13.0.5 का, बट मेरे फ़ोन में डाला हुआ है 13.0.4। तो आपको डाउनलोड करना है जो सॉफ्टवेयर, वो आपके फ़ोन के इंस्टॉल्ड सॉफ्टवेयर का मैचिंग होना चाहिए, कोई भी ओल्ड या न्यू नहीं होना चाहिए। तो ये ध्यान रखना है, और जिस कंट्री का उसी कंट्री का सॉफ्टवेयर आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे 13.0.4 है, तो यहाँ पे हमें वही देखने को मिल रहा है 13.0.4। अब इस तरीके से आपको इस पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज खुलेगा जिसमें आपको देखने को मिलेगा एक जिप फॉर्मेट जो कि हमारा recovery रहेगा। दूसरा रहता है हमारा एक और जो कि होता है हमारा फास्ट बूट, जिसमें आपको देखने को मिलता है TGZ। फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये है हमारा TGZ जो कि हमारा फास्ट बूट है। तो यही रोम आपको डाउनलोड करना है। वो रोम जो मैंने आपको दिखाया 13.0.4, उसका फास्ट बूट अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैंने कहीं से निकाल लिया था, ठीक है। तो मैं आपको बस यहाँ पे समझा रहा हूँ, आप समझने के ऊपर फोकस करो। इस रोम को आपको डाउनलोड करना है, ना कि ये recovery को। डाउनलोड हो जाने के बाद आपको उसे अनजिप करना होगा। देख सकते हो यहाँ पे मैंने डाउनलोड कर रखा है। डाउनलोड करने के बाद इसे आपको डबल क्लिक करना है और अनजिप करना है किसी भी फोल्डर के अंदर, जो कि मैंने यहाँ पे अनजिप कर रखा है, जो कि अलग अलग डिवाइस के यहाँ पे आपको फास्ट बूट अनजिप देखने को मिल रहा है और अनजिप देखने को मिल रहा है। और जो भी MIUI वर्जन है उसे आपको ओपन करना है, जैसे कि 13.0.4 मैंने डाला है तो 13.0.5 फोर में ओपन करूँगा। कई सारे फाइलें होंगे, उसके अंदर एक इमेज होगा, इसे भी ओपन करेंगे। अब यहाँ पे आपको फाइंड करना है। अगर आपका रैम डिस्क यस है तो बूट फाइल फाइंड करना होगा, अगर आपका नो है तो recovery. तो एक ही फाइल होता है, या तो बूट मिलेगा या recovery मिलेगा। तो मेरा यस था तो मैं बूट फाइंड करूँगा, तो टाइप कर लो बूट, ये आपको देखने को मिल गया, देख सकते हो ना, ये बूट फाइल है। अब इसे आपको अपने फ़ोन के अंदर मूव करना है या फिर चाहो तो कॉपी कर सकते हो। मेरा मेरा फ़ोन और इस बूट फाइल को मैंने यहाँ पे कर दिया कॉपी। कॉपी हो जाने के बाद वापस आपको आना है अपने Magisk के ऊपर, जो कि आपने इंस्टॉल कर रखा है। आ जाने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा एक इंस्टॉल का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई देता है सिलेक्ट एंड पैच फाइल, इस पर क्लिक कर देना है। आपका इंटरनल ओपन होगा। आप अपने इंटरनल को ब्राउज करो। यहाँ पे ट्रिपल डॉट पे क्लिक करके आप शो कर दो हिडन फाइल है। उसके बाद यहाँ पे ट्रिपल लाइन से आप ब्राउज करो अपने इंटरनल स्टोरेज को, और जहाँ पे बूट इमेज रखा है ये रहा, उसे सिलेक्ट करो। आपका recovery है तो आप recovery सेलेक्ट करो। सिलेक्ट होने के बाद यहाँ पे हो जाएगा कुछ इस तरीके से, आप लेट्स गो पे क्लिक कर दो। यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेस चलेगा और आपका जो बूट या recovery फाइल है वो पैच होगा। यहाँ पे पैच होने के बाद इसका आपको लोकेशन दिखाई देगा कि ये कहाँ पे सेव हुआ। तो नॉर्मली हमेशा डाउनलोड के फोल्डर में ये सेव होता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ इंटरनल स्टोरेज में कि डाउनलोड में ये नज़र आ रहा है या नहीं। तो ये देख सकते हो यहाँ पे डाउनलोड में हमारा APK है Magisk का, और ये जो हमने बूट को पैच किया था वो। अब इस फाइल को आपको अपने पीसी में मूव या कॉपी करना है। तो ये रहा फाइल जिसे मैं यहाँ से कॉपी करूंगा, और एक टूल की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है प्लेटफॉर्म टूल। तो मैं वो भी बता देता हूँ कैसे डाउनलोड करना है। प्लेटफॉर्म टूल गूगल पे डालना है, सर्च करना है, पहला साइट आएगा आपका, गलत हो गया, प्लेटफॉर्म टूल, ये एस डी के प्लेटफॉर्म का, इसे आपको ओपन करना है। आपका जो भी पीसी है, मैकबुक है, उसका ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से पिक करना है, जैसे कि विंडो तो विंडोज। यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, डाउनलोड कर लेंगे। ये आपके पास होना बहुत ज़रूरी है अगर आप अपने फ़ोन के अंदर कुछ भी छेड़छाड़ करना चाहते हो तो, क्योंकि ये बहुत काम आता है। जो कि पाँच से छः एम बी का होता है, डाउनलोड करना है। डाउनलोड कर लेने के बाद आपको इसे अनजिप करना है, जो कि मैंने अनजिप कर रखा है। अब इसके अंदर आपको अपने फाइल को मूव कर लेना है। इसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें मूव कर रखी है, उसे इग्नोर मारो, क्योंकि जो आपका मेन फाइल होगा ना वो बहुत छोटा होता है, उसके अंदर कुछ फाइलें ही देखने को मिलती है, जैसे कि आप देख सकते हो इतनी ही फाइलें हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे बहुत कुछ डाल रखा है, तो उन्हें इग्नोर करो। जो मैंने कॉपी किया था उसे मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ये आ गया। अब आप चाहो तो इसे पहचानने के लिए रीनेम भी कर सकते हो, अपने डिवाइस का नेम डाल दो और मी वाई वर्जन, जैसे कि X four pro MIUI thirteen point zero point four I D, ठीक है। मैंने यहाँ पे नाम डाल दिया ताकि पहचान सको। अब आपको यहाँ पे जो दिस पीसी दिखाई दे रहा है ऊपर का बार, इस पर क्लिक करना है और स्मॉल में टाइप करना है सी एम डी इंटर। आपका कमांड प्रमोट ओपन हो जाएगा। अब आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर लेना है। और हाँ, ये सारे प्रोसेस के लिए आपके फ़ोन का बूट लोडर अनलॉक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैंने आपको बूट लोडर अनलॉकिंग का गाइड का वीडियो दे रखा है। उसके बाद मैंने आपको region change, downgrade, MIUI dialer डालने के बारे में भी वीडियो दिया है, ए डी बी साइड लोड का भी मेथड दे रखा है। अब यहाँ पे ये हो गया क्या ऑफ। अब power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करेंगे, जिससे आपका फ़ोन क्या होगा, फास्ट बूट लोगो पे अपेयर होगा। आपका पुराना फ़ोन है तो यहाँ पे Mi Bunny plus fast boot लिखा हुआ आएगा। आपका नया है तो सिर्फ और सिर्फ फास्ट बूट लिखा हुआ यहाँ पे देखने को मिलेगा।
ये आ गया। अब आपको अपने फ़ोन को पीसी से कनेक्ट करना है। कनेक्ट हो जाने के बाद अब आपको सी एम डी ओपन है उसे चेक करना है कि आपका फ़ोन कनेक्टेड है या नहीं। तो टाइप करेंगे A D B D E V I C E S enter. यहाँ पे आपका डिवाइस कुछ कोड नेम के रूप में शो करेगा या फिर लिस्टेड दिखाई देगा, यानी अटैच है। अब फिर से टाइप करेंगे फास्ट बूट फ्लैश, ठीक है, हो गया। अगर आपने अपने फ़ोन के अंदर रैम डिस्क को नो देखा है और वहाँ पे आपने recovery को पैच किया है, यहाँ पे टाइप करना है recovery, ठीक है। recovery करने के बाद जो पैच आपने फाइल किया है उसी इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है और इंटर क्लिक करना है। लेकिन मेरा यहाँ पे भाई क्या था, तो बूट था, recovery नहीं था, तो मैं यहाँ पे बूट टाइप करूँगा, ठीक है, स्पेस। अब ये जो पैच फाइल है उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, अब इंटर पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे कोई भी एरर नहीं आना चाहिए, सब कुछ ओके होना चाहिए, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। अब आपको टाइप करना है फास्ट बूट रिबूट, ठीक है। अब आपका फ़ोन ऑन होगा कुछ ही सेकंड में, तो थोड़ा सा आपको वेट करना है। तो यहाँ पे हमारा फ़ोन ऑन हो चुका है। अब क्या करना है, आपको अपने Magisk के ऊपर आना है। जैसे कि आप देख पा रहे थे कि Magisk के अंदर कुछ कुछ ऑप्शंस यहाँ पे हमारा डिसेबल था, लेकिन अब यहाँ पे आप देखोगे सब कुछ आपका इनेबल हो जाएगा और मे भी आपका Magisk एक बार परमिशन लेके ऑटो रिबूट करेगा आपके फ़ोन को। तो ये किसी किसी फ़ोन में होगा, किसी में नहीं होगा, लेकिन हाँ रिबूट होगा तो होने देना। यहाँ पे इसने कोई भी परमिशन नहीं लिया। अब देख सकते हो यहाँ पे सुपर यूजर्स भी एक्टिव हो चुका है, मॉड्यूल भी एक्टिव हो चुका है। अब यहाँ पे सेटिंग पे जाके आपको अगर SafetyNet पास करना है तो वो मैं आगे आपको बताऊंगा। ये सब चीज़ों को आप यहाँ पे ऑन कर लेना, ऑन कर लेना और यहाँ पे अपने लिस्ट जिसे आप हाइड करना चाहते हो Magisk से, उसे यहाँ पे फाइंड कर लेना, ठीक है। इस तरीके से हमारा फ़ोन ऐप सक्सेसफुली क्या हो गया, Root हो गया। और Root से रिलेटेड आपको जो कुछ भी यहाँ पे यूज करना है, कुछ पैच डालना है, डॉल्बी डालना है, जो कुछ भी करना चाहते हो वो सारी चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हो। लेकिन हाँ, Root के कंडीशन में आपका फ़ोन ओटी अपडेट नहीं होगा, फुल रोम ही फ्लैश होगा और नेक्स्ट टाइम जब आप फुल फ्लैश करोगे आपका फ़ोन फिर से अनरूट हो जाएगा और दोबारा आपको री रूट करना पड़ेगा। तो ये था हमारा विदाउट recovery के Root वाला प्रोसेस, जो कि थोड़ा लंबा डिफरेंट था। लेकिन अब बात करते हैं ईजी मेथड के ऊपर, जो कि recovery के हेल्प से होता है। तो वो मेरा डिवाइस था Android 12 के ऊपर, ये मेरा Android 13 पे रन करना है, जिससे आपको आइडिया भी लग जाए कि Android 12 है और 13 है तो क्या करना है। प्रोसेस सेम ही होता है, Android वर्जन से फ़र्क नहीं पड़ता ज़्यादा, ठीक है, बस फाइल आपको सही मिलनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देखो कि आपको Android 13 देखने को मिल रहा है। अब इसे हमें Root करना है, ठीक है। तो कंडीशन वही होगा, बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए और आपके फ़ोन के अंदर custom recovery डाला हुआ होना चाहिए। तो मेरे फ़ोन के अंदर custom recovery डाला हुआ है, मैं डायरेक्ट स्विच करूंगा अपने फ़ोन के कहाँ पे, recovery के अंदर। तो आपके फ़ोन में अगर recovery नहीं है तो डाल लेना, मैंने उसके भी वीडियो दे रखे हैं। तो स्विच ऑफ हो जाने के बाद अगर recovery आपको ओपन करना है तो उसके लिए आपको पावर बटन एंड वॉल्यूम आपको लॉन्ग प्रेस करना होता है, recovery जिससे ओपन हो जाएगा। आपके पास कोई सा भी डिवाइस है, प्रोसेस सेम रहेगा recovery ओपन करने का मैक्सिमम डिवाइस के अंदर। तो यहाँ पे जैसे लाइट अप होगा, पावर बटन को लिफ्ट करेंगे, वॉल्यूम आपको लॉन्ग प्रेस किए रखेंगे जब तक ये recovery ओपन ना हो। और इसके लिए आप चाहो तो orange fox, P V R P, T W R P, कोई मोडेड recovery कुछ भी यूज कर सकते हो, बस custom recovery होना चाहिए।
यहाँ पे ये पासवर्ड पूछ रहा है, मैं पासवर्ड डाल दूंगा अपने फ़ोन के जो लॉक स्क्रीन पासवर्ड है ना वही। अब यहाँ पे आपको जरूरत पड़ेगी वही Magisk के एपीके की, जो कि आपको लेटेस्ट डाउनलोड करना है, जो कि मैंने यहाँ पे डाल रखा है। अब इसे सिलेक्ट करेंगे और इस तरीके से स्वाइप कर देंगे। Magisk काफ़ी मैजिक वाला चीज़ है, एपीके भी इसका फ्लैश हो जाता है और जिप भी फ्लैश हो जाता है, आपको नहीं पता हो तो, तो आपको रीनेम करने की जरूरत नहीं है, बस एपीके सेलेक्ट करो और फ्लैश मारो। कंप्लीट फ्लैश हो जाने के बाद आप यहाँ पे वाइप कैच कर सकते हो या सिंपल नॉर्मल रिबूट भी कर सकते हो। आपका फोन ऑन होने में थोड़ा सा टाइम लेगा तो वेट करना है। तो यहाँ पे हमारा फोन है जो भाई ऑन हो चुका है। अब यहाँ पे देखो कि आपके जो एप्लीकेशन है ना ड्रॉर वगैरह, वहाँ पे आपको Magisk का फाइल दिखाई देगा, लेकिन ये कुछ देर में शो होता है, इंस्टेंट आपको नजर नहीं आएगा, तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे अभी Magisk नजर नहीं आ रहा, तो थोड़ा सा होल्ड करो। अब देखो आ चुका, लेकिन ये कुछ इस तरीके से रहता है, तो आपको अपने Magisk के एपीके को अपडेट करना है। कुछ इस तरीके से आप इस पर क्लिक करो, अपडेट हो जाएगा कुछ देर में इंटरनेट यूज करते हुए, या फिर आपके पास ऑलरेडी एपीके तो है ही Magisk का, तो सिंपली उसे इंस्टॉल कर लो। इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको उसे ओपन करना है और यहाँ पे ये परमिशन लेगा फर्स्ट टाइम, जो कि ये रहा रिक्वायर्ड एडिशनल परमिशन, ये आपको देना है। इसके बाद आपका फ़ोन फाइव सेकंड के अंदर रीस्टार्ट होगा, तो रीस्टार्ट होने देना है। फ़ोन यहाँ पे ऑन हो चुका है। अब आएंगे हम वापस Magisk के ऊपर। अब यहाँ पे ये कोई परमिशन नहीं लेगा क्योंकि सब परमिशन यहाँ पे आपको है जो मिल चुका है, यानी Magisk को मिल चुका है, और आपका फ़ोन यहाँ पे सक्सेसफुली है जो अब यहाँ पे Root भी हो चुका है। लेकिन अब बात करते हैं कि Root तो कर लिया, अब SafetyNet अगर पास नहीं है तो पास कैसे करना है और बैंकिंग ऐप को यूज कैसे करना है, तो चलिए उसके ऊपर देखते हैं प्रोसेस। मैंने दोनों बता दिया Root करने का, आप SafetyNet पास का देखेंगे। प्ले स्टोर पे आना है और सर्च करना है SafetyNet. आपको ये एप्लीकेशन देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके से, इसे आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड हो जाने के बाद इसे आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ परमिशन लेगा और यहाँ पे लिखा आएगा रन SafetyNet, ठीक है। इसे रन कर देंगे, चेक करेगा कि आपका डिवाइस सर्टिफाइड है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये दोनों फेल है। अब हमें इसे पास करना है, ठीक है। यहाँ पे प्ले स्टोर भी आपका अब अनसर्टिफाइड हो चुका है, तो इसे भी मैं ठीक करके आपको दिखाऊंगा। तो उसके लिए क्या करना है, आपको अपने Magisk को री ओपन करना है, सेटिंग पे जाना है, यहाँ पे आपको ये जो जेड वाई जिक है इसे ऑन करना है, इनेबल डिनाई लिस्ट को भी आपको कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आ जाना है, ट्रिपल लाइन पे क्लिक करके करना है शो ऑल सिस्टम ऐप, ठीक है। अब यहाँ पे आपको सर्च करना है प्ले स्टोर, ठीक है। यहाँ पे प्ले टाइप करते ही आपको दिखाई देगा गूगल प्ले सर्विस, इस पे आपको टिक कर दो, इस पे टिक करो। यहाँ पे ये पहला ऑन होगा। उसके बाद एक यहाँ पे अनस्टेबल लिखा हुआ आता है, इसे भी आपको ऑन करना है और प्ले स्टोर को यहाँ पे फुल्ली टिक कर लेना है। तो यहाँ पे सारे ऑप्शन को आप यहाँ पे ऑन कर लो। ऑन हो जाने के बाद, ये चीज़ें हो जाने के बाद अब आपको क्या करना है, एक काम और करना है। अब आपका जो भी Android वर्जन है उससे रिलेटेड आपको SafetyNet चेक वाला एक मॉड्यूल डाउनलोड करना है। तो मेरा यहाँ पे कौन सा वर्जन है, Android है। आप कोई पोर्ट रोम है, जीएसआई है या कस्टम रोम है या MIUI का स्टॉक रोम है, बस आपको Android वर्जन चेक करना है। तो ये थर्टीन पे रन करना है, तब आपको यहाँ पे मॉड्यूल की जरूरत पड़ेगी। तो मैं आपको दिखाता हूँ, आप अपने फ़ोन के ऊपर भी डाउनलोड कर सकते हो या पीसी पे। आपको गूगल पे जाना है, सर्च करना है SafetyNet मॉड्यूल फॉर आपका Android ट्वेल्व है तो ट्वेल्व, थर्टीन है तो थर्टीन टाइप करो।
आपको एक्स का साइट नज़र आएगा या फिर गिट हब का, उस पर चले जाना है, जो कि यहाँ पे एक्स पे आपको दिखाई दे रहा है कुछ इस तरीके से देख सकते हो। यहाँ पे ये लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये आपको सेम उसी साइट के ऊपर लिखा आएगा जो कि यूनिवर्सल है। यहाँ पे डाउनलोड लेटेस्ट वर्जन आपको देखने को मिल जाता है। क्लिक करेंगे, ये आ गया 2.4 जो कि लेटेस्ट Android 13 के लिए है और ये रहा इसका जिप फाइल, ठीक है, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ये आपका डाउनलोड हो जाएगा। इसे आपको अपने फ़ोन के अंदर मूव करना है या कॉपी। मैंने यहाँ पे कॉपी कर लिया। अब उसके बाद वापस Magisk के ऊपर आना है, बैक आना है, मॉड्यूल पे जाना है, इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज पे क्लिक करना है, फाइल को ब्राउज करना है कुछ इस तरीके से जो कि आपने जहाँ पे डाला है या मूव किया है। ये रहा, इसे क्लिक कर देंगे, ये फ्लैश होगा। फ्लैश होने के बाद रिबूट का ऑप्शन आएगा, रिबूट करेंगे। फ़ोन हमारा ऑन हो चुका है। अब वापस क्या करेंगे, हम यहाँ पे इस एप्लीकेशन के ऊपर आएंगे और चेक करेंगे कि क्या यहाँ पे शो करता है। अब तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे दोनों पास आ चुका है, कोई भी फेल यहाँ पे नहीं है, यानी हमारा SafetyNet यहाँ पे सक्सेसफुली पास हो गया। तो इस तरीके से SafetyNet जो हमारा फेल हुआ था ROOT करने की वजह से वो पास हो गया। लेकिन अब हमें बैंकिंग ऐप यूज करना है तो क्या करना होगा, तो आपके फ़ोन के अंदर जो भी बैंकिंग ऐप है या जिसे आप यूज करना चाहते हो उसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद अगर आपने उसे पहले ही ऑन कर लिया SafetyNet जब फेल था तो, तो लॉन्ग प्रेस करके उस ऐप के ऊपर जाओ और डेटा क्लीन कर दो, ताकि जो कुछ भी आपने ऑन किया था तो परमिशन ले लिया है वो सब कुछ खत्म हो जाए, ठीक है। उसके बाद आपको वापस Magisk के ऊपर आना है। आने के बाद आपको सेटिंग के ऊपर जाना है। यहाँ पे जो आपका डिनाई लिस्ट है ना, इसे ओपन करना है। यहाँ पे उन एप्लीकेशन को फाइंड करना है जिसे आप हाइड करना चाहते हो। सो ऑल ऐप कर देंगे यहाँ से। अब सर्च कर लेंगे सिंपली। तो फ़ोन पे इसे सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे जो ऑप्शन है सभी को कर लेंगे। अब यहाँ पे हमारा जी पे है, योनो, ठीक है, सब कुछ हो गया। वापस आएंगे बैक। अब यहाँ पे आप चाहो तो अपने फ़ोन को एक बार री स्टार्ट कर लो। अब यहाँ पे क्या करना है कि हमें इन पे लॉगिन करके देखना है कि लॉगिन होता है या नहीं। सबसे पहले फ़ोन पे ओपन करेंगे। यहाँ पे ये ऑन हो चुका है, ठीक है, और लॉगिन भी हो गया। अब दूसरे ऐप की बात करते हैं जो कि हमारा जी पे, तो ये भी लॉगिन हो गया सक्सेसफुली, कोई दिक्कत नहीं आया। अब योनो, आप देख सकते हो इसका भी प्रोसेसिंग चल रहा है, जबकि ROOT में ये काम ही नहीं करता है, ओपन ही नहीं होता है। तो ये भी हमारा अच्छे से काम कर रहा है, कोई भी दिक्कत यहाँ पे आपको जो देखने को नहीं मिल रहा है। तो इस तरीके से आप भाई बैंकिंग का ऐप भी यूज कर सकते हो फिक्स करके, और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। I know कि वीडियो काफ़ी लंबा हो गया ज़रूरत से ज़्यादा, लेकिन हर एक चीज़ मैंने आपको खुद फाइंड आउट करके डाउनलोड करने के लिए सिखा दिया। यहाँ पे तो नए तरीके से ROOT करने के लिए बता दिया, साथ ही साथ क्या क्या चीज़ें यहाँ पे रिक्वायर्ड पड़ती है वो सब कुछ भी मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है, ताकि आपको किसी से बार बार फाइलें मांगनी नहीं पड़े, आप खुद ही सब कुछ जो कर सको। वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, नोब से प्रो के अंदर आपने कुछ स्पेशल सीखा है, कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज मिला है, ताकि आपके डाउट ना रहे, तो लाइक करें, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब, और सेकंड जो कस्टम रोम का वीडियो है उसे भी आप सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.